Hello everyone, I am Dr. Sarika Jaiswal, Senior Gynecologist in Zenith Cosmetic Surgery Center. आज हम बात करेंगे female to male gender assignment surgery के बारे में, इस वीडियो में हम mainly uterus removal, that मतलब hysterectomy के pre-operative और post-operative care के बारे में बात करेंगे. हिस्टरेक्टेमी के लिए हमें दो psychiatrist का opinion ज़रूरी होता है, चोकि most of the patients में पहले ही ले लिया जाता है, hormone therapy start करने के पहले. Guidelines के अनुसार, hormone therapy start करने के एक साल बात हिस्टरेक्टेमी प्लान की जाती है, लेकिन हम उसके पहले भी हिस्टरेक्टेमी कर सकते हैं, endocrineologist का opinion लेके, ताकि वे post-operatively hormone therapy के टोस्ट को adjust कर सके. हिस्टरेक्टेमी के पहले कुछ basic investigations मतलब जाचे कराई जाती हैं, जिसमें sonorafi और blood test होते हैं. यह दोनों ही test simple होते हैं, जिसकी report सेम डे आ जाती है, यह दोनों ही test आप अपने शहर में करवा कर आ सकते हैं, या हम यहाँ admission के बाद हॉस्पतु में भी करवा सकते हैं. Test reports नॉर्मल आने के बाद में, next day आपकी surgery प्लान की जा सकती हैं. Surgery के एक दिन पहले आपको liquid diet और या semi-solid diet लेने के लिए के लिए कहा जाता है, मतब पतला, खिचरी, दलिया या उपमा लिया जा सकता है. Operation से 8-10 गंटे पहले आपको खाने पीने के लिए मना कर दिया जाता है, आपको totally nil by mouth रहना होता है. Operation hysterectomy operation तीन तरीके के किया जा सकता है. पहला होता है conventional तरीका, जिसे कि open hysterectomy कियाता है, जिसमें पेट पर एक जीरा लगाया जाता है, जिसके थ्रूँ uterus और ovaries निकाली जाती है. दूसरा है vaginal hysterectomy, जिसमें कि पेट पर कोई जीरा नहीं होता है, वजायने के थ्रूँ ही uterus और ovaries निकाल दी जाती है, लेकिन इन patients में, transgender patients में vaginal hysterectomy technically difficult होती है, क्योंकि ये patients sexually active नहीं होते हैं, तो वजायना में इतना space नहीं होता है. तीसरा और आधुनिक्तम तरीका है laparoscopic hysterectomy, मतलब दूर्बीन द्वारा uterus और ovaries को निकालना. Zenith Cosmetic Surgery Center में हम transgender patients के सारे hysterectomy operations laparoscopically ही करते हैं, क्योंकि इसके बहुत से फायदे हैं, पहला फायदा तो ये कि पेट पर कोई बड़ा चीरा नहीं होता है, तो it is a cosmetically better way of surgery, दूसरा कोई बड़ा चीरा नहीं होने की वज़े से pain minimum होता है और recovery चल दी होती है, आपको next day ही discharge किया जा सकता है, operation में आपको charge गर पर एक-एक टाक्या आते हैं, जो कि 7 या 8 दिन बाद आप निकलवा सकते हैं, अपने शहर में भी निकलवा सकते हैं, operation के बाद, same day के लिए कुछ-कुछ मरीज bloating, मतलब पेट फूलने की complain करते हैं, जो कि बहुत normal है, क्योंकि laparoscopy operation में हम carbon dioxide gas का यूज करते हैं, पेट में डालते हैं, जिसकी वज़े से यह feeling मरीजों को होती है, और यह बिल्कुल normal है, इसमें कोई घबराने की जरूरत नहीं है, operation की 6 गंटे बाद आपको liquid diet शुरू कर दी जाती है, जैसे की नारिल, पाने, juice वगरा आपको शुरू कर दिया जाता है, आज से 10 गंटे बाद आपको semi-solid भी दिया जा सकता है, जिसमें की आप दल्या, उप्मा वगरा ले सकते हैं, operation की 12 से 14 गंटे बाद catheter मतलब पेशाप की नली निकाल दी जाती है, जिसके बाद आप खुद से उठकर washroom में जा सकते हैं, operation की बाद पहली बार में urine करने में problem हो सकती है, थोड़ा टैंग लग सकता है, लेकिन ये normal है, एक बार urine हो जाती है, तो उसके बाद सबकुश normal पहले जैसा ही रहता है, एक बार urine होने के बाद में और जब आप ठीक से घुम चलने फिरने लग जाते हैं, और आप दल्या चली शुरू कर देते हैं, तो आपका discharge कर दिया जाता है, घर जाने के बाद कुछ दो तीन बातों को आपको विशेश ध्यानों देना होता है, पहला तो ये कि आपको बहुत ही healthy और proper diet लेनी है, आपको बार बार अच्छा खाना खाना है, एक बार में पुरा खाना करने की को कि आपकी ovaries निकल चुकी है, तो आपका estrogen hormone पुरी दर से समाप्त हो चुका है, इसलिए ये healing को एफेक्ट करता है, इसलिए आपका proper diet लेना ज़रूरी है, दूसरा आपको पानी बहुत जादा पीना है, 3-4 लिटर पानी आपको 24 घंटे में पीना है, नहीं तो urine में इंफेक् बागे, डॉक्टर से बात कर सकते हैं, discharge में आपको 10 दिन के लिए medicines दी जाती है, जिसमें कि एंटिपायोटिक और नॉर्मल पेन की लग होता है, नॉर्मल female patients के hysterectomy की दुल्ला में, transgender patients में post-operative spotting, मतलब healthy-fulky bleeding होने की chances ज्यादा रहते हैं, इसका कारण hormone therapy रहता है, लेकिन इसमें कोई फिक्र करने की जरूरत नहीं है, आप हमसे बात करते हैं, तो आपको simple दवाया दी जाती है, 4-5 दिन के लिए जिस से ये bleeding बंद हो जाती है, operation के एक हफते बाद आप अपने kitchen का काम कर सकते हैं, आप अपने office का काम computer पर बैट के कर सकते हैं, heavy work, weight lifting या gym joint करना हम आ एक मेने बाद अलाउग कर लिता है, इस प्रकार से ये total laparoscopic hysterectomy मतलब की दूर्बीन से आपके uterus और ovaries और fallopian tubes को निकालने का operation, पूरी तरह safe और non-invasive painless surgery है, thank you.